वैश्विक स्तर पर अगर देखें, यानी दुनिया भर में भारत जहां तेजी से उभरती अर्थव्यवस्था बना हुआ है, तो कई ऐसे भी देश हैं जो विकास में न सिर्फ पीछे हैं बल्कि भारी भरकम कर्ज से भी दबे हुए हैं, जिस वजह से अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष जो है या जो दूसरी रेटिंग एजेंसियां हैं वो लगातार चिंता व्यक्त कर रही हैं, क्योंकि कर्ज के भार से कई देशों की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं। तो वहीं इस वर्ष की अगर बात की जाए तो सार्वजनिक ऋण का जो स्तर है वो 100 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंचने की उम्मीद जताई गई है।
विश्व में आज विकासशील देशों में एक दूसरे से आगे निकलने की होड़ लगी है। विकास को गति देने के लिए न जाने कितनी ही परियोजनाएं संचालित की जा रही हैं, लेकिन इसके लिए इन देशों को कर्ज के रूप में भारी भरकम कीमत भी चुकानी पड़ती है, जिससे उबरने में कई देश विफल साबित हुए हैं। ग्लोबल डेब्ट क्राइसिस को देखते हुए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी IMF ने भी चिंता जताई है। IMF का मानना है कि इस वर्ष सार्वजनिक ऋण का स्तर 100 ट्रिलियन डॉलर तक पहुंच सकता है, जिस वजह से कई उभरती अर्थव्यवस्थाओं में एक गंभीर लिक्विडिटी शॉर्टफॉल हो सकता है, जो विकास को बाधित करेगा, जलवायु परिवर्तन से निपटने में रुकावट डालेगा और सरकार और पश्चिमी संस्थाओं के प्रति अविश्वास को बढ़ावा दे सकता है। ऐसे में देशों को मंदी का सामना भी करना पड़ सकता है और महंगाई यानी मुद्रास्फीति ऐसे में डबल डिजिट तक पहुंच सकती है, जिस वजह से आम जनता को आर्थिक मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। हालांकि विश्व में तेजी से उभरती अर्थव्यवस्था भारत की बात करें तो IMF हो या world bank, तमाम वैश्विक वित्तीय संस्थाएं और रेटिंग एजेंसियों का मानना यही है कि भारत की विकास दर सकारात्मक है, यानी वैश्विक उथल-पुथल के बीच भी भारत बेहतर ढंग से विकास पथ पर आगे बढ़ता रहेगा। और इसी विश्वास की वजह से विदेशी मुद्रा भंडार की बात हो या फिर बढ़ते निवेश की, भारत वैश्विक स्तर पर लगातार मजबूत स्थिति में बना हुआ है, जिसका श्रेय काफी हद तक मोदी सरकार की प्रभावी नीतियों को भी जाता है। Bureau report, DD news.
तो जाना आपने किस तरीके से जब हम बात करते हैं कि वैश्विक स्तर पर क्या स्थिति है और ऐसे में भारत की जो विकास दर है वो सकारात्मक है और उसी वजह से एक लगातार विश्वास भी बढ़ता हुआ नजर आता है। फिलहाल जब हम देखते हैं ग्लोबल डेप्ट को, उसको लेकर किस तरीके से लगातार जो अलग-अलग संस्थाएं हैं वो अपनी चिंताएं व्यक्त कर रही हैं और ऐसे में भारत की स्थिति क्या है, इस पर चर्चा के लिए हमारे साथ डॉक्टर अमित कपूर जुड़े हैं, अर्थशास्त्री हैं। डॉक्टर अमित, बहुत बहुत स्वागत आपका इकोनॉमी टुडे में। आ, देश हैं, क्या उनकी स्थिति रही है कर्ज के चलते, वो किसी से छिपी नहीं है। लेकिन जब हम भारत की बात करते हैं, क्योंकि विश्व में तेज़ी से उभरती अर्थव्यवस्था और ऐसे में तमाम चुनौतियों के बावजूद उसी गति पर लगातार बरकरार रहना, किस तरीके से एक हम मान सकते हैं कि जो नीतियां हैं सरकार की वो इसमें प्रभावी रही हैं?
देखिए, पहले तो हमारे को कुछ फिगर्स समझने हैं कि अगर हम देखें जो ग्लोबल डेट है, जो कहा जा रहा है कि वो हंड्रेड ट्रिलियन ट्रिलियन डॉलर्स के करीब हो जाएगा अगले दो तीन साल के अंदर, और वो 93 परसेंट ऑफ ग्लोबल जीडीपी है।
जी। हम्म। जी।
और उसके अंदर अगर हम यूएसए और चाइना और इंडिया को कंपेयर करते हैं तो यूएस का जो जेट डेट है वो 124 परसेंट है, चाइना का लगभग 84 परसेंट है और इंडिया का जो है वो लगभग 82 परसेंट है।
जी। हम्म। जी।
बट यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट बात हमें समझनी पड़ेगी जी कि जो दो दूसरी दो इकोनॉमीज हैं, जो यूएसए और चाइना है, वो बहुत स्लो ग्रोथ रेट पे हैं इस वक्त, और उनको डेट का जो क्राइसिस है वो बहुत जोर से हिट कर सकता है।
जी। हम्म।
क्योंकि अगर आप इंडिया की बात करते हैं, इंडिया सेवन परसेंट पे ग्रो कर रहा है और जो हमारा जो डेट है वो इन्वेस्टमेंट जो हम डेट ले भी रहे हैं वो हम अपने सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर और बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर को बढ़ाने के लिए ले रहे हैं, तो उसका जो हमारे को बेनिफिट है वो लॉन्ग टर्म में बहुत ज्यादा रहेगा।
जी। हम्म। जी। हम्म।
और इस तरह से अगर हम थोड़ा डीप भी जाते हैं इंडिया के अंदर, जो हमारा स्टेट लेवल जो डेट है वो काफी कम है आज की तारीख में, स्पेशली जो स्टेट्स ग्रो कर रही हैं वहां पे हमारा डेट काफी कम है। जैसे अगर हम कर्नाटका की बात करते हैं तो लगभग तेईस चौबीस परसेंट उनका डेट है, और अगर हम उड़ीसा की बात करते हैं वहां सिर्फ तेरह परसेंट है, गुजरात में पंद्रह परसेंट के करीब डेट है।
जी।
तो दैट मीन अगर हम ओवरऑल समझें तो बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से इंडिया जो है वो मूव आगे कर रहा है और जो इन्वेस्टमेंट कर रहा है डेट से वो सिर्फ कंसोलिडेशन ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर कर रहा है और उससे हमें बहुत फायदा होगा over a period of time.
जी।
और ये पूरा मापदंड हमारे को देखना पड़ेगा एक कंसोलिडेटेड स्वरूप में, क्योंकि जो जो गवर्नमेंट ने नीतियां अप्लाई करी हैं, जैसे आप कहते हैं मोदी सरकार की नीतियां, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट चीज ये रहा कि जैसे हम हम कैसे मैनेज करेंगे ये डेट को, हम अपना टैक्स दर को बढ़ा, मतलब जो टैक्स बेस है उसको बढ़ाते हैं, वो गवर्नमेंट बहुत अच्छे से कर रही है।
जी।
अगर आप देखें पिछले कुछ दस सालों के अंदर जो हमारा टैक्स बेस है वो बढ़ा है, हमारा टैक्स कलेक्शन बढ़ा है, तो उससे और हमारा जो डेट सर्विस रेशियो है वो भी बहुत बेटर हो रहा है।
जी। हम्म।
तो इस तरह से मेरे को ये लगता है कि बाय द टाइम अगले पांच से सात साल के अंदर इंडिया का जो परिस्थिति रहेगी वो बहुत अच्छी रहेगी।
जी।
और जो हमारा फिस्कल कंसोलिडेशन है वो हम लोगों ने अपने जो भी बजट किया, जिस तरह से भी हमने अपने बेनिफिट्स भी दिए लोगों को, फिर भी हमारा फिस्कल कंसोलिडेशन बहुत बेटर रहा है। जो हमारा debt ratio across the states भी है वो बहुत कंट्रोल्ड है। तो जो नीतियां हैं उससे हमारे को ये फायदा है कि inflation भी कम है और हमारे को उस बाहर की जो एक्सटर्नल प्रेशर्स हैं, गिवन जितने भी प्रेशर्स हैं इस वक्त, उसको गवर्नमेंट ने बहुत अच्छे से मैनेज किया है।
हम्म।
स्पेशली जो वॉर हुआ, जो ऑयल क्राइसिस हो रहा है, इंडिया ने जैसे ऑयल लिया रशिया से, उससे बहुत फायदा हो रहा है जी इंडिया को इस वक्त।
जी। हम्म। बिल्कुल अमित जी, लेकिन कोविड के बाद की अगर हम बात करें, क्योंकि उस दौरान हमने देखा कि वैश्विक स्तर पर तमाम जो अर्थव्यवस्था, तमाम जो इकोनॉमी थी, अर्थव्यवस्थाएं थी, एक उथल-पुथल का दौर सभी जगह देखा गया, लेकिन अगर स्थिरता नजर आई तो वो शायद भारतीय अर्थव्यवस्था थी। एक लचीलापन जो है वो लगातार बना हुआ है, जिसके वजह से लगातार हम आगे बढ़ रहे हैं।
विदाउट अ डाउट जी, अगर हम देखें कि जो इंडिया के अंदर जो फ्लेक्सिबिलिटी थी हमारी पॉलिसी के अंदर, पहली दो तीन चीजें तो कोविड की अगर आप बात करते हैं, जो इंडिया का रिस्पॉन्स था कोविड के अंदर वो बहुत अच्छा रहा था। जो स्पेशली वैक्सीनेशन से जो काम हुआ और उससे जो हमारे लोगों की जो इफेक्ट हुआ वो बहुत कम रहा। इकोनॉमी के अंदर थोड़ा सा ब्लिप आया था कुछ समय के लिए, पाँच छः से छः महीने के लिए, बट उसके बाद हमारी रेजिलियंस इतनी थी कि हम बढ़ पाए उससे।
जी।
और बाकी देशों के अंदर ये चीजें नहीं देखी गई थी। और उस वक्त एक चीज और हो रही थी जो हम, जिसको हम जनधन आधार मोबाइल की बात कर रहे हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट हो रहा था जी उस वक्त।
हम्म।
उसी वक्त में ये चीज ग्रो भी कर रही थी, उससे जो हमारा पेनिट्रेशन हुआ लोगों के अंदर ऑफ बैंकिंग और जो नॉन बैंकिंग जो लोग थे जिनके पास बैंक अकाउंट्स नहीं थे वो बढ़े, और जो आपके उसके कारण जो ग्रोथ हुआ वो भी बहुत बेहतरीन और सराहनीय है।
जी। हम्म।
तो ये सिंपल ये कहना कि हम जो इंडिया का था वो सिर्फ हमने कुछ बहुत भयंकर मिस किया या व्हाटएवर, ऐसा कुछ भी नहीं रहा जी। हम लोगों ने बहुत तरीके से मैनेज किया उस सिस्टम को, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट चलता रहा और आप लोगों को बैंकिंग फैसिलिटीज दी और आपने अपॉर्चुनिटीज भी क्रिएट करी, और जो हमारे इंसेंटिव्स थे उस वक्त फॉर पीपल वो भी बहुत बेहतर रहे थे और उसका हमारे को आज भी बेनिफिट दिख रहा है, क्योंकि जो हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसका मल्टीप्लायर काफी स्ट्रांग है जी, खासकर डायरेक्ट, इनडायरेक्ट और इंड्यूस्ड इम्पैक्ट है, वो काफी बेहतरीन रहा है जी इस वक्त।
जी। हम्म। जी। जी। जी बिल्कुल। और ख़ासतौर से इसमें जब हम अगर देखते हैं जो एक तरीके का जो डिजिटल इम्पोर्टेंस है वो किस तरह का आपको नज़र आता है। और हम हमने अपने जो दर्शक हैं उनको खबर भी बताई कि जो नोबेल पुरस्कार विजेता हैं पॉल माइकल रोमर, उन्होंने भी इस बात को अभी सराहा कि कैसे जो डीपीआई है भारत का वो लगातार दूसरे देशों के लिए कहीं ना कहीं एक सीखने का विषय है, उससे सबको सीखना चाहिए। और जब हम बात करते हैं कि तमाम जो हमारी वित्तीय सेवाएँ हैं इनको लेकर एक बहुत बड़ा बदलाव हमने देखा है।
एब्सोल्युटली डीपीआई से अच्छी चीज अगर हम कहें कि अगर पिछले पचास साल में मैं इंडिया में देखूं जो सबसे बड़ा इनिशिएटिव रहा है जी वो डिजिटल डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर रहा है। क्योंकि अगर हम बात करते हैं कि कितने लोगों का बैंकिंग अकाउंट खुला जी, कम से कम तीस करोड़ लोगों का जिनके पास बैंक अकाउंट नहीं था उनको बैंक अकाउंट मिला जी, सबको एक डिजिटल प्रेजेंस मिला।
जी।
उससे जो लोग दिख भी नहीं रहे थे, मतलब जो बैंकिंग सिस्टम में नहीं थे, उनको मैं आज बेनिफिट ट्रांसफर कर सकता हूँ जी। गवर्नमेंट डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर कर रही है जी। आज की तारीख में अगर हम लगभग सत्तर से अस्सी करोड़ लोगों को कोई बेनिफिट दे रहे हैं तो उनके पास जा रहा है जी।
हम्म।
लीकेजेस बिल्कुल नेग्लिजिबल हो गई हैं। आज की तारीख में कोई नहीं कह सकता कि गवर्नमेंटल सिस्टम के अंदर कोई लीकेज हो रहा है जी। मतलब अगर एक आध परसेंट कहीं कोई बात कर दे तो होगा जी कुछ, अदरवाइज मेरे को कहीं पे भी लीकेज नहीं दिख रहा।
जी।
गवर्नमेंट की पॉलिसी में बहुत बेटर रही है जी। और डीपीआई जो एक ऐसी चीज है ये, अगर कोई दुनिया के अंदर इंडिया से सीखना चाहता है तो डीपीआई एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसको हर कंट्री को एमुलेट करना चाहिए।
हम्म।
अगर आप देखें यूएस भी इस तरह की चीज नहीं कर पाया आज तक जी, जिसको आप सबसे एडवांस्ड इकोनॉमी मानते हैं, और उस, उसको ये चीज आज से सदियों पहले देख लेनी चाहिए थी या 20 से 30 साल पहले समझनी चाहिए थी, वो भी इस चीज नहीं समझ पाए और इम्प्लीमेंट कर पाए।
जी। हम्म।
तो इंडिया ने जो किया और उसके इस कारण बहुत फायदा हो रहा है।
जी। जी बिल्कुल, और इन्हीं बातों का जिक्र हमने देखा कि जो वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण अमेरिका में हैं, वहाँ भी उन्होंने इन बातों का भी जिक्र किया है कि कैसे पिछले एक दशक में जो आर्थिक सुधारों की बात की जाए या जो भारतीय अर्थव्यवस्था एक नए रूप में उभर कर सामने आई है, वो वाकई ना सिर्फ काबिल तारीफ बल्कि पूरे विश्व के लिए एक उदाहरण है।
बिल्कुल जी, ब- अ, इंडिया तो एक उदाहरण है ही है जी। अगर हाँ, किसी को एमुलेट करना है आज की तारीख में, अगर हम ग्लोबल साउथ की बात करें तो जो भी सॉल्यूशंस इंडिया कर रहा है वो ग्लोबल साउथ उसको इम्प्लीमेंट कर सकता है, उससे सीख सकता है।
जी।
और अगर मोमेंटम की बात करते हैं दुनिया भर के अंदर, जो ग्रोथ मोमेंटम है वो आज की तारीख में तो एक इंडिया ही प्रोवाइड कर रहा है जी। अगर टॉप थ्री देश भी देखें जो ग्लोबल मोमेंटम की बात करते हैं तो यूएस और चाइना तो स्लो डाउन हो रहे हैं जी, और इंडिया उस ग्रोथ मोमेंटम को मेंटेन कर रहा है जी, और ये मोमेंटम मेंटेन रहेगा।
हम्म।
अगर हम सात परसेंट की दर पे भी ग्रो करते हैं, जो मेरे को लगता है कि बहुत कम दर है, क्योंकि मेरे हिसाब से अगले दो या तीन वर्ष के अंदर इंडिया का जो ग्रोथ है वो दस परसेंट के आसपास पहुंच जाएगा, क्योंकि जिस तरह से गवर्नमेंट ने इन्वेस्टमेंट किया है इंफ्रास्ट्रक्चर में, उसका बेनिफिट हमारे को अब अगले एक दो साल में दिखना शुरू हो जाएगा।
जी। हम्म।
जो हम स्किलिंग के ऊपर इनिशिएटिव कर रहे हैं, जो जॉब क्रिएशन के ऊपर इनिशिएटिव्स हैं, उसका बेनिफिट हमें आगे देखेगा और ग्लोबल मोमेंटम हम जारी रखेंगे।
जी।
जैसे जो अगर आप बात करें, मैं एक ही तरफ से डिसएग्री करता हूं लोगों से। काफी लोग कहते हैं कि इंडिया 2030 के अंदर तीसरी लार्जेस्ट इकोनॉमी होगा, जिससे मैं बिल्कुल एग्री नहीं करता। मेरे हिसाब से तो वो 27 या 28 में हो जाएगा जी कि हम तीसरी लार्जेस्ट इकोनॉमी हो जाएंगे।
जी।
तो
बिल्कुल, वित्त मंत्री का भी यही मानना है कि 2027 तक हम तीसरे पायदान पर पहुंच जाएंगे।
हाँ जी, तो हाँ
लेकिन ऐसे में जो IMF की बात की जाए, world bank की बात की जाए, जो कि इस बात को लेकर चिंतित है कि कैसे ग्लोबल डेट जो है वो एक दूसरे देशों के लिए कहीं ना कहीं मुश्किल का सबब बन रहा है, लेकिन और यही संस्थाएं जो हैं भारत को लेकर काफ़ी सकारात्मक नज़र आती हैं, लगातार जो रेटिंग है वो बढ़ती नज़र आती है भारत की।
नहीं, बिल्कुल ही, क्योंकि कॉज फॉर कंसर्न तो है ही है जी। क्योंकि अगर जिस तरह से आप देखें कि जो यूएस का डेट बढ़ रहा है, उनके पास चॉइसेस क्या है जी? क्या वो इन्वेस्टमेंट कम कर सकते हैं? नहीं कर सकते जी। तो उनका जो ग्लो आपका जो बेसिक जो इंसेंटिव आज की तारीख में चाइना दे रहा है, उन्होंने अभी एक नया इंसेंटिव क्रिएट किया है जी, उसके कारण भी आपका जो डेट टू जीडीपी है वो बढ़ेगा और उसके कारण उनके यहाँ इन्फ्लेशनरी प्रेशर्स भी बढ़ने के बहुत ज्यादा आशंका है।
जी। जी।
इंडिया में वो इश्यूज हम नहीं देख रहे हैं जी, इसलिए वो जो अगर आप कह रहे हैं सकारात्मक जो है पॉइंट ऑफ व्यू, वो इसीलिए है जी, क्योंकि इंडिया के अंदर जो डेट के नेगेटिव्स हैं वो बहुत कम है जी। और दूसरी बात है जी कि हम एक ग्रोथ इकोनॉमी और ग्रोथ फेज के अंदर हैं, जो ये फेज अगले 10 से 15 साल रहने वाला है। अगर इंडिया डेट इंक्रीज कर भी देता है, एज्यूम करते हैं जी कि इंडिया का जो डेट है वो 100% हो जाए, तब भी मेरे को लगता है कि इंडिया के अंदर उसका नेगेटिव इफेक्ट नहीं आएगा जी।
हम्म।
तो जो कंसर्न है IMF का, world bank का, वो एकदम सराहनीय है, क्योंकि उनको दिख रहा है कि अगर ये क्राइसिस बढ़ गया यूएसए के अंदर तो यूएस की इकोनॉमी के अंदर कहीं ना कहीं स्लो डाउन का बहुत बड़ा इफेक्ट आएगा और उसके कारण दुनिया भर में इफेक्ट होगा।
जी बिल्कुल,
तो इसलिए इस वक्त एक डेवलपिंग जो डेवलप्ड इकोनॉमी।
जी बिल्कुल, हर तरीके से इसका जो असर है देखने को मिलेगा। लेकिन इस बीच भारत की जब हम बात करते हैं तो उस लिहाज से एक मजबूत स्थिति भारत की नजर आती है। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया आपका अमित कपूर जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो जाना आपने किस तरीके से भारतीय अर्थव्यवस्था जो है लगातार मजबूत होती नजर आती है। तमाम जो वित्तीय वैश्विक वित्तीय संस्थाएं हैं, रेटिंग एजेंसी हैं, वो अपना विश्वास जता रही हैं और इस विश्वास को और खरा करती हैं जो सरकार की नीतियां हैं जिनमें लगातार हम देखते हैं, और उसी वजह से जो निवेश है वो भी देश में बढ़ता हुआ नजर आता है और लगातार इस अर्थव्यवस्था को और मजबूती दे रहा है। तो फिलहाल आज के लिए इकोनॉमी टुडे में बस इतना ही। मुझे दीजिए अनुमति, लेकिन चलते चलते आप देखिए कारोबार जगत से जुड़ी कुछ और अन्य खबरें।